दिस्ट्रिक सहारनपूर में सरसावा एयर फोर्स का पोर्ट मौजूद है एयर पोर्ट उसको पिछली यूपी सरकार ने सिविल एयर पोर्ट बनाने का परस्ताओ केंदर सरकार को भेजा था और जो के मनजूर भी हो चुका लेकिन वहाँ पर 65 एकर जमीन एकवार करने के बाद उसकी बॉंडरी करा दी गई लेकिन रनवे और डूसरे काम बड़ी धीमी से चल रहे हैं इसलिए मेरा अनुरोध है त्योंकि यहाँ पर मौजूद है हमारे मंत्री महदे इसका संग्यान ले और उसमें कारिये में तेजी लाई जाए उसका एक कारण यह है कि साहरनपूर के अंदर वोड़न एंड आइरन की हैंडिक्राफ्ट की इंडिस्ट्री बहुत बड़ी है और जिसका बहुत बड़ा पार्ट तकरिबन 90 परसेंट पार्ट उसका एक्सपोर्ट होता है तो इसलिए बायर्स का आना जाना रहता है तो फोरण के जो बायर्स आते हैं अमूमन अमूमन का ज्यादातर दिल्ली में ही रुक जाते हैं चुकि आने जाने की अच्छी सुविदा नहीं है उसका नुकसान सहारनपुर के जो इंडस्टीज के लोग है उनको होता है तो मेरा आप से नुरोध है कि एयर पोर्ट को सिविल एयर पोर्ट का कारिय जल्दी कराया जाए ताके महा के लोगों को जो इंडस्टीज के लोग है उनको ज्यादे ज्यादे पाइदा पहुचाए पहुंच सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद खायस और से अगरवाल जी का बहुत धन्यवाद आपके मौकद दिस्ट्रिक सहारनपुर में सरसावा एयर फोर्स का पोर्ट मौजूद है एयर पोर्ट उसको पिछली यूपी सरकार ने सिविल एयर पोर्ट बनाने का परस्ताओ केंदर सरकार को भेजा था और जो के मन्जूर भी हो चुका लेकिन वहाँ पर 65 एकर जमीन एकवार करने के बाद उसकी बौंडरी करा दी गई लेकिन रनवे और डूसरे काम बड़ी धीमी से चल रहे हैं इसलिए मेरा अनुरोध है त्योंकि यहाँ पर मौजूद है हमारे मंतरी महोदे इसका संग्यान ले और उसमें कारिये में तेजी लाई जाए उसका यह कारणी है कि साहरनपूर के अंदर वोडेन एंड आइरन की हैंडीक्राफ्ट की इंडिस्ट्री बहुत बड़ी है और जिसका बहुत बड़ा पार्ट तक्रिबन 90 परसेंट पार्ट उसका एक्सपोर्ट होता है तो इसलिए बायर्ट का आना जाना रहता है तो फौरण के जो बायर्ट आते हैं अमूमन अमूमन का ज्यादा तर दिल्ली में ही रुक जाते हैं चूकि आने जाने की अच्छी सुविदा नहीं है उसका नुखसान साहरनपूर के जो इंडिस्ट्री के लोग है उनको होता है तो मेरा आपसे नुरोध है कि एयर्पोर्ट को सिविल एयर्पोर्ट का कारिये जल्दी कराया जाए ताके महा के लोगों को जो इंडिस्ट्री के लोग है उनको ज्यादे ज्यादा पहुंचाए पहुंच सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद खायस और से अगरवाल जी का जिया बहुत धन्यवा आपके महुत